आज आपको रोस कुकीज की रेस्पी बता रही हूँ, उसके लिए मैंने एक कप चावल काटा लिया है, आदा कप पौडर शुगर लिया है, इसके अंदर ही मैंने दोती नहीं लाची पिसली थी, आदा कप मैंने मैदा लिया है, थोड़े से मैंने काले तील लिया है, और ये रोस कुकीज का मैंने साचा लिया है, जिसे मैंने ओनलाइन मंगवाए है, पहले मैं चावल के आटे को, पौडर शुगर को, और मैदे को एक साथ मिला कर छण लूँगे, सबको छणने के बाद मैं इसमें काला तील डाल रही हूँ, और इसमें मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसका एक घोल त्यार करूंगी, मैंने घोल त्यार कर लिया है, इसमें मेरा एक कप और दो चमज पानी लागा है, घोल की कंसिस्टेंसी देखिए, यह देखिए, चमज में चिपक रहा है, हमें इस टाइप का घोल त्यार करना है, और तेल भी मैंने गरम होने रख दिया है, मैंने तेल को गरम हुने रख दिया था और साचे को भी उसमें दो मिलिट तेल में रख दिया था अब मैं बोस कुकिस फ्राइ करूंगी इसको पहले मैं बैटर के अंदर मुझे पुरा डिप नहीं करना है 3-4 ती डिप करना है और इसके बाद मैं इसे तेल में डालूगी इसे मुझे नीचे तक नहीं चिपकाना है मैंने इसे उपर ही रखा हुए और गास को मैंने मिलियम किया है अब हम दूसरी रोस्पुकिस त्यार करेंगे मुझे इसे 3-4 ती रुभाना है अब मैं फिर इसे तेल में रख रही हूँ उसे नीचे के तच नहीं कर रही हूँ अब मैं इसे पलट दूँगी यह रोस्पुकिस हमारी रेडी होगी है इसे मैं बाहर निकाल रही हूँ और दूसरी रोस्पुकिस को मैं पलट रही हूँ इसी तरह मैं और भी रोस्पुकिस रेडी कर लोगी मैंने सारी रोस्पुकिस फ्राइ कर ली है और यह खाने के लिए रेडी है आप मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए अब्सक्राइब